फ्रेंड्स, प्राइमरी मार्केट में एक और IPO दस्तक देने वाला है और ये IPO आपको आता हुआ नजर आएगा 14 दिसंबर को। तो कंपनी का नाम फ्रेंड्स है Inox CVA। Inox CVA ये कंपनी का नाम है और आइए जान लेते हैं इस कंपनी में जो IPO आया हुआ है इस पे हमें क्या करना चाहिए, कंप्लीट डिटेल अप्लाई और तो फ्रेंड्स सबसे पहले इस कंपनी के बिजनेस के बारे में बात करते हैं। आइनॉक्स इंडिया लिमिटेड जो है वो 1976 से काम कर रही है। It is the manufacturers and supply of cryogenic equipment. बहुत सारे इक्विपमेंट है, इसके थ्री, तीन डिवीजन है जिसमें ये काम कर रही है कंपनी। इंडस्ट्रियल गैस में, इंडस्ट्रियल गैस में इस डिवीजन में produces and installs cryogenic tank system for storage, transportation, distribution of industrial gas including green hydrogen और हाई ऑक्सीजन। ये एक इनका डिवीजन हो गया। दूसरा डिवीजन इनका हो गया एलएनजी। एलएनजी में ये डिवीजन डिजाइन करता है, मैन्युफैक्चर, सप्लाई और इंस्टॉल। ये तीन चीजें यहाँ पे भी थी, यहाँ पे भी है। Both standard and engineered equipment for LNG storage, distribution and transportation as well as small scale LNG infrastructure भी यहाँ पर ये बनाते हैं और suitable for industrial, marine and automobile, automotive application. तीसरा जो इनका डिवीजन है वो है क्रायो साइंटिफिक। क्रायो साइंटिफिक में ये डिपार्टमेंट प्रोवाइड करता है इक्विपमेंट एंड टर्न की सोल्यूशन, यानी ओवरऑल प्रोजेक्ट यहाँ पर ये प्रोवाइड करते हैं scientific and industrial research involving cryogenic distribution with focus on technological intensive application. Product portfolio की जहां तक बात करेंगे फ्रेंड्स, तो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो में यहाँ पर क्रायोजेनिक टैंक और equipment, beverages, cakes, bespoke technology equipment and solution और उसके साथ साथ लार्ज टर्न के प्रोजेक्ट जो होते हैं कंपनियों को जो इस्टेब्लिश करना होता है, जैसे कि ये तीन डिवीजन हो गया, इंडस्ट्रियल गैस, एलएनजी और क्रायो, अ, साइंटिफिक, तो वहाँ पे प्रोजेक्ट्स बड़े-बड़े जो आते हैं कंपनियों को पूरी तरह से मॉडर्नाइज करने वाले प्रोडक्ट, प्रोडक्ट्स होते हैं, तो वो आ गए इंडस्ट्रियल गैसेस, एलएनजी और green hydrogen, energy, steel, medical and health care, chemical and fertiliser, aviation, aerospace, pharmaceutical, ये इन सब जगहों पर काम करते हैं। तो, अ, इस तरह से कुल मिलाकर के ये कंपनी जो है एक यूनिक सेक्टर में काम करते हुए आपको नजर आ रही है। कंपनी के मेजर कस्टमर हैं, आप देख सकते हैं कि Air Liquide Global E N C solution India private limited, Caribbean LNG, two G energy, ISRO, Hyundai engineering and construction और इसके अलावा और भी कस्टमर कंपनी के यहाँ पर आपको दिखाई दे जा सकते हैं। फ्रेंड्स, ये कंपनी 22 सितंबर 2023 इसने एक्सपोर्ट किया प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज 66 कंट्रीज में, including US, Saudi Arabia, Netherland, Brazil, Korea, UAE, Australia और बांग्लादेश में। और कंपनी की जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज है वो आपको Kalol Kandla specific special economic zone Kandla में जो है गुजरात में, और एक सिलवासा जो कि यूनियन टेरिटरी है दादर नागर हवेली, वहां पर होता हुआ नजर आ रहा है। और ऑर्डर बुक जो है कंपनी का इस समय वो है दस हज़ार तीन सौ छाछठ मिलियन रुपीस। ये आप ध्यान रखिएगा, ये रुपीस में है। अब फ्रेंड्स आ जाते हैं कंपनी के फाइनेंशियल एनालिसिस पे। अभी तक हम लोगों ने बिजनेस एनालिसिस की कि कंपनी का बिजनेस क्या है, तो आपने देखा था कि कंपनी जो है एक बी टू बी सेगमेंट में काम करते हुए आपको नजर आ रही है और बड़े-बड़े कस्टमर कंपनी के पास हैं और कंपनी दुनिया भर में अपने प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट कर रही है। उनके साथ कंपनी का जो है अच्छा रिलेशन, अ, साबित करेगा कि कंपनी कितना आपको, अ, प्रॉफिटेबल नजर आती है। तो अगर आप इनके एसेट्स, रेवेन्यू और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो यहाँ पर छह सौ सत्तासी करोड़ रुपए आपको नजर आ रहे हैं इकतीस मार्च 2021 को। उसके बाद इकतीस मार्च 2022 को आठ सौ छियानवे करोड़, देन इकतीस मार्च 2023 को ग्यारह सौ अड़तालीस करोड़। तो आपको दिखाई दे रहा है कि ये तीन साल में इनका जो सेल्स है वो, जो एसेट्स है सॉरी, ये बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, डबल हो जाता है। रेवेन्यू की जहाँ अब तीस सितंबर 2023 को ये ग्यारह सौ पचपन करोड़ रुपए है। रेवेन्यू की फ्रेंड्स जहाँ तक बात करें तो छह सौ आठ, छह सौ आठ करोड़ का जो सेल्स है वो दो आठ सौ तीन करोड़ होता है और फिर नौ सौ चौरासी करोड़ हो जाता है। तो छह सौ आठ करोड़ से ये नौ सौ चौरासी करोड़ का सफ़र ये दो साल में यहाँ पे पूरा करते हुए नजर आ रहा है। अभी पाँच सौ अस्सी करोड़ रुपए है छः महीने का, यानी कि इसको अगर आप डबल करेंगे तो एक हज़ार एक सौ साठ यानी ग्यारह सौ साठ करोड़ रुपए का सेल्स आपको नजर आएगा, जो कि पिछले वित्त वर्ष के मुकाबले यहाँ पे बढ़ता हुआ नजर आएगा। छियानवे करोड़ रुपए का ये प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यानी कि नेट प्रॉफिट बढ़कर एक सौ तीस करोड़ होता है, फिर एक सौ बावन करोड़ होता है, यानी छियानवे करोड़ से एक सौ बावन पचास प्रतिशत की ग्रोथ यहाँ पे आपको नजर आ रही है दो साल के अंदर। इसके अलावा एक सौ तीन करोड़ का नेट प्रॉफिट यहाँ पर कंपनी ने पोस्ट किया है छह महीने का, तो अगर इसको आप डबल करेंगे तो दो सौ छह करोड़ इस साल का यहाँ पे तेईस चौबीस का ये होता हुआ नजर आ रहा है। नेटवर्थ यहाँ पे तीन सौ इकहत्तर करोड़ बढ़कर के पाँच सौ दो करोड़, फिर पाँच सौ उनचास करोड़ और फिर अभी छह महीने में पाँच सौ उनचास करोड़। टोटल बोरिंग कंपनी के पास इस समय इकतीस करोड़ रुपए की है फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स इस इशू पर बात कर लेते हैं कि क्या डिटेल है, इस इशू पर कैसे अप्लाई करना है और क्या डेट्स वगैरह हैं। चौदह दिसंबर को ये IPO खुलेगा और अट्ठाईस, अठारह दिसंबर को ये बंद होता हुआ नजर आएगा। फेस वैल्यू दो रुपये है, यानी कि एक स्प्लिट का चांस रहेगा आपको एक रुपये जब होगा वो छह सौ सत्ताईस से छह सौ साठ रुपए का ये प्राइस बैंड आपको नजर आ रहा है। बाईस शेयरों के लिए आपको अप्लाई करना है। टोटल इशू साइज जो है वो चौदह सौ उनसठ दशमलव तीन दो करोड़ की है और ऑफर फॉर सेल यहाँ पे हंड्रेड परसेंट है। तो फ्रेंड्स ये थोड़ा सा नेगेटिव यहाँ पे हो गया कि कंपनी के पास कोई भी पैसा जाने वाला नहीं है, प्रमोटर अपने शेयर्स जो है यहाँ पे बेचते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पे अगर IPO के ओपन डेट की बात की जाए, एज I said कि चौदह दिसंबर को है और IPO क्लोज हो रहा है अठारह दिसंबर दो हज़ार तेईस। Inox CVA, Inox CVA के अलॉटमेंट की बात करेंगे तो वो उन्नीस तारीख को हो जाएगा और अगर आपको अलॉटमेंट नहीं मिलता है तो बीस तारीख को आपका पैसा रिफंड हो जाएगा। Inox CVA का जो शेयर है अगर आपको मिल जाता है तो क्रेडिट होगा बीस दिसंबर को और listing डेट आपकी है इक्कीस दिसंबर। फ्रेंड्स दो IPO जैसा कि मैंने डिस्कस किया था डॉम्स और इसके अलावा इंडिया शेल्टर का, तो वो बीस को लिस्ट होंगे और उसके जस्ट एक दिन बाद ये IPO आपको लिस्ट होता हुआ नजर आएगा। अब फ्रेंड्स इस IPO के देखिए कि किसको किसको यहाँ पे रिजर्व किया गया है। क्यूआईबी यानी क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर को पचास प्रतिशत रिटेल को 35% और एनआईआई यानी एचएनआई कैटेगरी में 15% का यहाँ पर रिजर्वेशन किया गया हुआ है। रिटेल कैटेगरी में जो मिनिमम एक लॉट लगा सकते हैं आप 22 शेयरों के लिए, 14,520 शेयरों के लिए। रिटेल कैटेगरी में मैक्सिमम 13 लॉट के लिए 1,88,760 और दो सौ छियासी शेयरों के लिए। एचएनआई कैटेगरी में 14 लॉट 308 शेयर के लिए 2,03,280 और मैक्सिमम 9,87,360 1496 शेयरों के लिए 68 लॉट। और H N I B category में आप दस लाख एक हज़ार आठ सौ अस्सी पंद्रह सौ अट्ठारह शेयरों के लिए उनहत्तर लॉट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अब अगर प्रमोटर्स की बात की जाए तो पवन कुमार जैन, नयन तारा जैन, सिद्धार्थ जैन और इशिता जैन ये प्रमोटर हैं और यही अपना स्टेक बेच रहे हैं। अभी जो है प्री इशू जो है यहाँ पर होल्डिंग इनकी 99% से घटकर 75.46 हो जाएगी। तो यहाँ अगर ये 0.46 भी ये अगर खाली कर देते तो ये सेबी के रिक्वायरमेंट को आराम से पूरा करते हुए नजर आते। अब ऑब्जेक्टिव क्या है फ्रेंड्स, ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव तो यहाँ पे OFS का है, तो पूरे के पूरे OFS है, सेलिंग कर रहे हैं प्रमोटर्स और ऐसा करके वो स्टॉक मार्केट में लिस्ट होना चाहते हैं और वही चीज़ लिखते हैं वो कि achieve the benefits of listing the equity share on the stock exchange. Friends जहाँ तक वैल्यूएशन की बात है तो यहाँ आप देख सकते हैं कि 39 के पीई पर ये स्टॉक को यहाँ पे जारी किया गया है और मार्केट कैप 5,990 करोड़ रुपए का, आर ओ ई 27 और आर ओ सी ई 36 है और ई पी एस 16 का है और रिटर्न ऑन नेटवर्थ जो है वो 27% का है। तो ऑल जो यहाँ पे बॉक्सेस है वो सही है और चेक्ड है। तो फ्रेंड्स अब फाइनल क्वेश्चन की बारी आती है कि इस IPO को क्या करना चाहिए, क्या हमें अप्लाई करना चाहिए या इस IPO को छोड़ देना चाहिए, Avoid करना चाहिए। तो आइनॉक्स के इस IPO में सबसे पहली बात जो कंसीडर करने वाली है वो ये है फ्रेंड्स कि क्या हमें listing गेन के लिए जाना चाहिए। तो पहला जो क्वेश्चन है वो सभी के दिमाग में होता है कि listing गेन पे क्या बनेगा। तो यहाँ पे अगर हम ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो यहाँ पर ये करीब करीब 40% आज के डेट में यहाँ दिखता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पर जो हमारा क्राइटेरिया होता है 30% प्लस में अगर ग्रे मार्केट प्रीमियम है तो उसके आधार पे हम listing गेन के लिए जा सकते हैं। तो listing गेन के लिए ओके है यहाँ पे, यानी कि छोटे listing गेन के लिए स्मॉल listing गेन यहाँ पर आपका बनेगा। तो बड़े listing गेन वाली कंपनियों में जब अगर IPO आता है तो हम देखते हैं कि IPO हमें मिलता ही नहीं है। तो कम से कम अगर 30 से 40% का अगर यहाँ पे listing गेन बन जाता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आपको यहाँ पे मस्ट अप्लाई यहाँ पे करना चाहिए मेरे हिसाब से फ्रेंड्स। दूसरी चीज़ फ्रेंड्स ये है कि क्या ये IPO लॉन्ग टर्म के लिए सुटेबल है। फ्रेंड्स जो भी बिजनेस मॉडल इस कंपनी का है वो बिजनेस मॉडल जो है वो लॉन्ग टर्म के लिए बिल्कुल काम करेगा। यहाँ पर कंपनी तीन वर्टिकल में काम करती है और उसकी बिजनेस सस्टेनेबिलिटी में यहाँ पर लॉन्ग टर्म में अपॉर्चुनिटीज़ रहेंगी और साथ साथ कॉम्पिटिशन तो देखिए हर मार्केट में यहाँ पर कोई भी listing देखिए कोई भी लिस्टेड कंपनी यहाँ पर इनके दायरे में नहीं है, तो उस हिसाब से यहाँ पर लॉन्ग टर्म में भी ओके है। तो इस हिसाब से इस IPO को आपको सोचने की ज़रूरत है फ्रेंड्स। तो आ, मेरे ख्याल से long term plus listing gain, listing gain के लिए अगर आप जाना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं और लॉन्ग टर्म के लिए भी उसके बाद जाना चाहते हैं तो वो भी आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर इस कंपनी में ये दो ओपिनियन मेरे हैं फ्रेंड्स। बाकी आपको कोई भी एक्शन लेना हो तो फ्रेंड्स अपने एडवाइज़र से, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से जरूर संपर्क करें और उसके बाद ही कोई डिसीजन लें फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए friends. Thank you so much friends.